मैं आज देश के किसानों के सामने, इन लोगों का कच्चा चिठा भी देश के लोगों के सामने, आज मैं खुला करना चाहता। एक क्रिशी सुधार, ये कानून रातो रात नहीं आये हैं। किसानों के संगठन, कुरुशी एक्सपर्ट्स, क्रिशी अर्थसास्त्री, क्रिशी वैज्ञानिक, हमारे यहां के प्रोग्रेसिव किसान भी लगातार क्रिशी क्षेत्र में सुधार की मांग करते आये हैं। सच पुछ मैं तो देश के किसानों को उन लोगों से जबाब मांगना चाहिए। जो पहले अपने गोशना पत्र में इन सुधारों को की सुधार करने की बात लिखते थे, वकालत करते थे, और बड़ी-बड़ी बाते करके किसानों के वोट बटोरते रहे। लेकिन अपने गोशना पत्र में लिखे गए वादों को भी पूरा नहीं किया। सिरफ इन मांगों को टालते रहे। क्योंकि किसानों की प्रात्रिता नहीं था। और देश का किसान इंतजार ही करता रहा। अगर आज देश के सभी राजरितिक दलों के पुराने गोशना पत्र देखे जाएं तो उनके पुराने बयान सुने जाएं। पहले जो देश की कृशी ववस्ता संभाल रहे थे ऐसे महनुभावों की चिठियां देखी जाएं। तो आज जो कृशी सुदार हुए हैं वो उनसे अलग नहीं है। पुता क्या है? पुता ये है कि किशान की पैदवार सब्सक्राणों खरीने जाएं। और शहें में महेंग के दानों देखी जाती हैं। क्या मैं खुछना चाहती हूँ? क्या किशानों का हक नहीं बनता है? कि उनके पैदवार की सही की मतने मिले क्या शहर में आप इसकां का ये हक नहीं बनता है कि रोग मर्ला की ज़रूरत की चीजें उन्हें पी सही काम पर मिले ये तब संभाव होगा ये तब ही संभाव है मगर ये अच्छा है किसान के लिए अच्छा है आज किसान को एक विकल्प देने की जरूरत है जितना विकल्प दे सके उतना अच्छा है खराब नहीं है किसान के लिए आज किसान जब सीजन आता है तो अपना आलू दो रुपे एक रुपे किलों में बेशता है अपनी ट्रोली का डाल खोल के किसान सडकों के उपर अपना अलू गेरने को मजबूर होता है जो फोटो दिखा रहे थे पंजाब के जो सांसद हैं ऐसे जो किसानों को एक विकल्प दें उनके लिए बुरा नहीं हो सकता है विकल्प देने की आज सकता है अगर और कोई यह बा भाव देगा किसान अपना फजल उसको देगा किसी और को नहीं देगा अगर आर्टिया देगा तो आर्टिया को देगा जिनको आपने तान होता है और बेचना जाता है तो उसके पास कोई मार्केट नहीं है उसको मालूम नहीं किस मार्केट दो जाना है अगर मंडी जाता ह तो 35-45 प्रतिशद समान कराब हो जाता है और इस बीच में आठ आठ लोग कमिशन एजेंट होते हैं बीच में आठ कमिशन एजेंट विचो लिए और ये स्टडीज की गई हैं मेरे पास आखने हैं ये विचारे किसान को विचारे किसान को 15 से 17 प्रतिशद पंदरा से 17 प्रतिशद 15 से 17 प्रतिशद जो माल मार्केट में बिखता है उसका केवल 15 से 17 प्रतिशद किसान को भाता है बाकी विचौलियों को चले जाता है तो आप विपक्स के मेता और विपक्स दलों को ये तै करना है कि वो किसान के साथ हैं या पिचोलिय के साथ हैं या तै करनीजिए लेकिन अगर आप चाहो कि उन प्रदेशों में जहां के मुक्यमंत्री चाहते हैं कि हम लागू करना चाहते हैं वहाँ वहाँ कैसे आप विरोध कर सकते हैं यह एक निया नीना नियम पैदा हुआ है एक निया डेफिनिशन अफ फेडरल स्ट्रक्चर है इसके एक प्रदेश दूसरे प्रदेश को कहेगा मैं तो यहां लागू नहीं करूंगा लेकिं तुम्हें भी लागू नहीं करने दू पिछले चुनाव के पहले किसानों को जितने वादे किये थे उन सारे वादों से भारते जंता पार्टी मुकर गई सबसे बड़ा वादा इनका था कि स्वामी नासन रिपोर्ट लागू करेंगे मुझे बहुत खुशी है आज यहां सारी पार्टीयां बैठी हैं सारी पार्टीयां बैठी हैं सारी पार्टीयां केह रही हैं स्वामी नासनायोग लागू होना जाए बाजबाने पिछले चुनाव के पहले बोला था स्वामी नासनायोग लागू करेंगे स्वामी नासनायोग तुरंट लागू किया जाए किसानों को उनकी फसल का पूरे दाम दिया जाए किसानों को भीख ली चाहिए किसान अपना हक मांग रहे हैं जो खून पसीना बहाते हैं उसका हक मांग रहे हैं अगर किसानों को उनकी फसल के पूरे दाम मिल गए किसान दुबारे आपके अपनी कर्ज माफी कराने के लिए कभी नी आएंगे अपना कर्ज वो खुद कर लेंगे अपने बच्चे की शादी खुद कर लेंगे अपनी घर में कोई बिमार होगा खुद कर लेंगे आज किसानों को इसलिए हाथ सेलाना पड़ता है इसलिए सरकारों के पास आना पड़ता है क्योंकि उनको अपनी खूनपसी ने की पूरी कमाई नी मिलती दोस्तों तो हनफ नामा वापस लो स्वामी नाजन रिपोर्ट लागू करो और नहीं तो यह जितने किसान आए है 2019 के अंदर कयामत ढादेंगे पूरे देश के अंदर तुमारे खिलाव पूछ रही है पूछ रही है पूछ रही है हमारे क्रिशी मंतरी टीम इंटर्यू में कह रहे है मैं खुद बोल रहा हूँ कि आपको कानून में किस क्लोज में क्या दिक्कत है बताईए जो भी दिक्कत है आप बताईए तो इन राजनीतिक दलों के पास कोई ठोस जवाब नहीं होता है और यही इन दलों की सच्चाई है आज जो किसानों के नाम पर आंदोलन चलाने निकले है जब उनको सरकार चलाने का या सरकार का हिस्सा बनने का मोका मिला था उस समय इन लोगों ने क्या किया यह देश को याद रखना जरूरी है वही बाते इन कृशी सुधारों में की गई है मुझे लगता है उनको पीड़ा इस बात से नहीं है कि क्रिशी कानूनों में सुधार क्यों हुआ उनको तकलिफ इस बात में है कि जो काम हम कहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे वो मोधी ने कैसे किया मोधी ने क्यों किया मोधी को इसका क्रेडिट कैसे मिल जाए मैं सभी राजनितिक दलों को हाद जोड के कहना चाहता हूँ आप सारा क्रेडिट अपने पास रख लीजिए आपके सारे पुराने गोशना पत्रों को ही मैं क्रेडिट देता हूँ मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए मुझे किसान के जीवन में आसानी चाहिए समरुद्धी चाहिए किसानी में आधुनिकता चाहिए आप कृपा करके देश के किसानों को बरगलाना छोड दीजिए उन्हें ब्रबित करना छोड दीजिए आज जूठे आसु बहाने वाले लोग कितने निर्दरी है इसका बहुत बड़ा सबूत है स्वामिन आधन कमिटी की रिपोट किसान से जूठे वाइदे करने वाले सत्ता में आते रहो जूठे वाइदे करते रहो मलाई खाते रहो यही इन लोगों का काम रहा है मैं आपसे कृसी सुधारों के बाद बोले जा रहे सबसे बड़े जूठ के बारे में बात करूंगा बार बार उस जूठ को दोराये जा रहा है जोड जोड से बोला जा रहा है जहां मोका विले वहां बोला जा रहा है बिना सिर्पयर बोला जा रहा है जैसे मैंने पहले कहा था स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने किया अगर हमें MSP हटानी होती तो स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई आपने भी नहीं की थे हम भी नहीं करतें powiedzieć हमने तो यह ऐसा नहीं की हम ने तो लागू की दूसरा यह हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंबीर है कि हर बार बुबाई से पहले MSP की गोषना करती है इससे किसान को भी आसानी होती है उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है